हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Kitchen Queen में। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी आम की और धनिया की चटनी। तो पुदीने की चटनी आप लोगों ने बहुत खाई होगी, पर आप लोगों ने धनिया और कच्चे आम की चटनी नहीं खाई होगी। तो आप लोग एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। इसके लिए हमने एक प्लेट में धनिया लिया है, ये बिल्कुल ताज़ा हरा धनिया है जिसको हमने साफ़ करके ले लिया है। और एक हमने ये कच्चा आम लिया है और एक हमने हरी मिर्च ली है और टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने नमक लिया है। तो चलिए सबसे पहले आम को छील कर तैयार कर लेते हैं, उसके बाद हम इसकी चटनी बनाना शुरू करेंगे। ये बहुत ही Teasty Chatni होती है, आप लोग एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। तो आम को पहले छील लेते हैं। तो आप इस चटनी को ज़रूर बनाकर देखें। आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे, बहुत ही Teasty Chatni होती है। आप इसे खाने में बना सकते हैं और आप इसे खिचड़ी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आम को छील लेते हैं। तो देखिए आम को हमने छील लिया है। इस तरीके से हम इसे जार में कट कर लेते हैं। इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेने जिससे ये आम अच्छे से पीस कर तैयार हो जाएगा। तो देखिए इसके पीसेस कर लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से आम को कट कर लेते हैं और इसकी गुठली को हटा देना है। तो देखिए आम को काट कर हमने जार में डाल दिया है। हरी मिर्च को भी काट कर जार में डाल देते हैं और हरे धनिया को भी इस तरीके से काट कर डालेंगे। तो देखिए दो हम आइस क्यूब डाल देते हैं जिससे हमारी चटनी बहुत ही ग्रीन बनेगी और इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। नमक को भी ऐड कर देते हैं। तो इसमें अब धनिया को भी इस तरीके से कट करके डालेंगे जिससे हमारा धनिया बारीक पिस जाए और बहुत ही Teasty Chatni बने। तो देखिए इस तरीके से धनिया को भी मोटे मोटे टुकड़ों में काट देते हैं। तो अगर आप लोग इस तरीके से आम और धनिया की चटनी बनाकर देखें तो इसमें ठंडा पानी या फिर आइस क्यूब ज़रूर डालें, तभी आपकी चटनी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा और चटनी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो देखिए धनिया को हमने काट दिया। तो देखिए 3 से 4 चम्मच इसमें ठंडा पानी डाल देते हैं और ढक्कन लगा देते हैं। तो चलिए इसे मिक्सी में पीस कर तैयार करते हैं। तो जार को मिक्सी में लगा देते हैं और इस तरीके से हमें एक बार चलाकर फिर रुकना है, फिर चलाना है। इस तरीके से हमें चटनी पीस कर तैयार करनी है। तो देखिए चटनी को चेक करके देखते हैं ये अच्छे से पिस गई है या नहीं। तो देखिए इसे चम्मच की हेल्प से इस तरीके से चलाकर देखते हैं। तो देखिए अभी हमारी चटनी अच्छे से पिसी नहीं है, एक दो बार इसको और चला देते हैं। तो देखिए फिर से चेक कर लेते हैं चटनी हमारी अच्छे से पिस कर तैयार हो गई है या नहीं। तो देखिए चटनी हमारी एकदम परफेक्ट तरीके से पिस कर तैयार हो गई है और देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है, एकदम ग्रीन कलर आया है। तो आप लोग भी इस तरीके से चटनी बनाकर ज़रूर देखें। धनिए की और आम की चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए चटनी पिस कर तैयार हो गई है। इसे सर्व करने के लिए एक बाउल में परोस लेते हैं। बहुत ही Teasty Chatni बनी है, तो आप लोग भी इस तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखें।
ये जितनी देखने में अच्छी है उतनी खाने में भी स्वादिष्ट होती है और खाने के स्वाद को और भी बढ़ा देती है। तो आप लोग पुदीने की चटनी तो बनाते ही होंगे, आप लोग इस तरीके से एक बार धनिया और कच्चे आम की चटनी बनाकर भी देखें, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए ये बहुत ही सुंदर लग रही है। तो अगर आप लोगों को हमारी ये कच्चे आम और धनिया की चटनी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आप लोगों को हमारी ये चटनी की रेसिपी कैसी लगी। और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नहीं हुए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.